कॉलेज में स्टूडेंट के पास एक आईडी कार्ड होता है, जो कि एक प्रूफ होता है कि ये स्टूडेंट इसी कॉलेज का है। वैसे ही अन्य किसी देशों में जाने पर पासपोर्ट एक ऐसी चीज होती है जो हमारा भारतीय होने का प्रूफ होता है। इसीलिए सारे लोगों को पता होना चाहिए कि पासपोर्ट क्या होता है, पासपोर्ट में इन तीन रंगों का क्या मतलब होता है, सबसे ताकतवर पासपोर्ट कौन सा है और हमारे जैसे सामान्य लोगों को कौन सा पासपोर्ट दिया जाता है। उससे पहले वीडियो को अभी लाइक करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी दबाएं और ऑल पर क्लिक करें। दोस्तों, पासपोर्ट एक ऐसी चीज होती है जो कि किसी भी अंतर्राष्ट्रीय यात्रा करने के लिए जरूरी होता है। एक भारतीय को अमेरिका जाने के लिए भारत का पासपोर्ट और अमेरिका का visa लगता है। वैसे ही इंग्लैंड जाने के लिए भारत का पासपोर्ट और इंग्लैंड का visa लगता है। भारत में पासपोर्ट के मुख्यतः तीन कलर होते हैं, नेवी ब्लू, मरून और सफेद। ब्लू कलर का पासपोर्ट हमारे जैसे सर्वसाधारण लोगों को दिया जाता है। ये पासपोर्ट विदेश में हमारा भारतीय होने का प्रूफ देता है। इसी पासपोर्ट को टाइप पी पासपोर्ट के नाम से भी जाना जाता है। ये सर्वसाधारण लोगों को शिक्षा, नौकरी, व्यवसाय, यात्रा आदि कार्य कारणों से दिया जाता है, जिस कारण ज्यादातर लोगों के पास हमें नीले रंग का पासपोर्ट ही देखने को मिलता है। इसे हम अति सामान्य पासपोर्ट भी कह सकते हैं, जो भारत का हर एक नागरिक बनवा सकता है। इस पर यात्री का नाम, जन्म दिनांक, फोटो और इमिग्रेशन के लिए जरूरी प्रूफ शामिल होते हैं। इसके बाद होता है official passport, जो सफेद कलर का होता है। सफेद कलर का पासपोर्ट सिर्फ सरकारी अधिकारी जिन्हें सरकारी कामों के लिए विदेश जाना होता है उन्हीं को दिया जाता है, जैसे कि इंडियन पुलिस सर्विस डिपार्टमेंट के अधिकारी, आईएएस, आईपीएस आदि लोगों को यही पासपोर्ट दिया जाता है। इन्हें सफेद पासपोर्ट देने के पीछे यही उद्देश्य है कि भारत के सामान्य लोग और भारत के महत्वपूर्ण लोग इनके बीच अंतर समझ आए। भारत में सफेद रंग का पासपोर्ट सबसे शक्तिशाली माना जाता है। विदेश के कस्टम और इमिग्रेशन के अधिकारी सफेद पासपोर्ट देखते ही ए वन सर्विस देते हैं। इन्हें जल्द से जल्द और सिक्योरिटी के साथ एयरपोर्ट से बाहर छोड़ा जाता है। इसके बाद होता है मरून कलर का पासपोर्ट, जो ऐसे सरकारी अधिकारी और नेताओं को दिया जाता है जो विदेश जाकर भारत का प्रतिनिधित्व करने वाले हैं। इसीलिए इस पासपोर्ट को diplomatic passport के नाम से जाना जाता है। ऐसा पासपोर्ट बनाने के लिए अलग प्रकार से आवेदन करना पड़ता है। सबसे मजेदार बात यह है कि जिन लोगों का पासपोर्ट मरून कलर का होता है उन लोगों को visa की जरूरत नहीं पड़ती। ऐसे लोग बिना visa के यात्रा कर सकते हैं। ये जितना चाहे उतना दिन विदेश में रह सकते हैं। ऐसे लोगों को विदेश में बहुत ज्यादा मान सम्मान दिया जाता है। साथ ही साथ विदेश में इन पर आसानी से अपराध दर्ज नहीं किया जा सकता। इन लोगों की इमिग्रेशन प्रोसेस भी बहुत कम समय में कंप्लीट की जाती है। दोस्तों, भारत सरकार ने इन तीनों के अलावा केसरिया कलर का पासपोर्ट भी जारी किया था। ऐसा पासपोर्ट सिर्फ उन्हीं लोगों को दिया जाने वाला था जिन्होंने दसवीं कक्षा से कम पढ़ाई की है, लेकिन कुछ कारणों की वजह से ये मुमकिन नहीं हो पाया। आई होप आपको ये जानकारी अच्छे तरीके से समझ आई हो। ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियोस के लिए इस चैनल को जरूर SUBSCRIBE करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें।